Hello friend, welcome to my YouTube channel. Friends, आज का मेरा वीडियो स्किन केयर के ऊपर है और मैं एक जेल बना रही हूँ। उसके लिए मैंने चार पांच भिंडी ले ली हूँ और उसको पानी से धो के कट कर ली हूँ और अब मैं एक पैन में एक गिलास पानी के साथ इसको उबाल रही हूँ। इसको मैंने धीमी आंच पे रख दी हूँ। फ्रेंड्स, इसके फ़ायदे जान लेते हैं। ये विटामिन ए, सी, आयरन और कैल्शियम से भरपूर होती है। ये हमारे स्किन के बढ़ते हुए एज के प्रोसेस को डाउन करती है, ड्राई स्किन को डीप मॉइस्चराइज करती है, हमारे स्कार और हाइपर पिगमेंटेशन को रिलीफ करती है। प्लस ये हमारी डैमेज स्किन को भी रिपेयर करती है। तो इस तरह इसको उबलने देना है और इस कंडीशन पे अब ये उबल गया है। इसका सिर्फ हमें जेल निकालना, पानी जो चिपचिपा होता है उसको हमने निकाल लिया एक पैन में और वापस इसको हम उसी पैन में डालकर इसे पकाएंगे। अब इसके लिए मैंने एक कटोरी में डेढ़ चम्मच राइस फ्लोर यानी चावल का आटा ले ली हूँ। इसको हम पानी से थोड़ा अच्छी तरह मिला लेंगे, एक सार घोल लेंगे। कोई भी क्लॉट इसमें नहीं रहना चाहिए, इसलिए इसमें इसे छन्नी से छान के डालेंगे। जो बच्चे कुछ इसमें क्लॉट हैं, थक्के हैं, वो भी मिक्स हो जाएंगे। अब हमें अच्छी तरह चम्मच हिलाते हुए इसे पकाना है। दोनों को एक सार कर लेना है ताकि ये अच्छे से एक सार हो जाए। तो फ्रेंड्स, चावल के भी बहुत चावल के आटे के बहुत सारे फ़ायदे हैं। चावल के आटे में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और फॉलिक एसिड बहुत ज़्यादा होता है, जो कि चेहरे की समस्याओं को दूर करता है, डार्क सर्कल को दूर करता है और ओपन पोर्स को टोन अप करता है। तो अब ये हमारा पूरी तरह से तैयार हो गया है। धीमी धीमी आंच में इसको पकाना है और ये लगभग पक पक चुका है। थोड़ा ध्यान रखें, ये उबल जाता है तो इसे थोड़ा सा धीमी आंच में ही बनाना है, चम्मच चलाते रहना है। ये देखिए, ये इस बहुत ही स्मूथ सा, फाइन सा एक जेल तैयार हो गया है। इसको अब हम कपड़े में छान लेंगे। कपड़े में ना भी छाने तो भी ये बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट और एक जैसा है, तो आप वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे छान ली हूँ। अब मैं इसमें विटामिन ई की तीन कैप्सूल मिलाऊंगी। विटामिन ई के तो फ़ायदे आप सब जानते होंगे, ओमेगा थ्री से भरपूर होती है और हमारे स्किन को सबसे ज़्यादा विटामिन ई की ज़रूरत होती है, जो हमारे स्किन की प्रॉब्लम्स को दूर करती है। ये तीनों का कॉम्बिनेशन मिलकर एक बहुत ही बेहतरीन जेल तैयार होगा, जो हमारी स्किन को ग्लास लुक देगा।
अब ये ठंडा हो गया है, एक जार में रख ली हूँ और देखिए मैं स्किन में अप्लाई करके बता रही हूँ। फ्रेंड, इसको हम एक हफ्ते तक के फ्रिज में रख सकते हैं और डेली इसको इस्तेमाल आप जब भी फ्री हो कर सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी बिना मेकअप और चमकदार स्किन तैयार।
ग्लॉसी।